राम राम किसान भाइयों, मेरा नाम रमन है। आप देख रहे हैं KHETI KI JAANKARI YouTube channel. इस चैनल के माध्यम से हमारी फसलों में इस्तेमाल की जा रही दवाओं के बारे में जानकारी दी जाएगी। आज एक कीटनाशक के बारे में जानकारी देंगे जिसका टेक्निकल है Bifenthrin 10 % EC। बाजार में बहुत सारी कंपनियां इस दवा को अलग-अलग व्यापारिक नाम से बेच रही हैं। सभी का रिजल्ट एक समान है। आपके क्षेत्र में जिस भी अच्छी कंपनी की दवा उपलब्ध हो आप प्रयोग में ले सकते हैं। Bifenthrin 10% EC ये फसलों में कई प्रकार के रस चूसने वाले कीटों पर तथा चबाने वाले कीटों पर अच्छा कंट्रोल देती है। Bifenthrin 10% EC दोहरी क्रिया से कीटों को मारती है। हमारी फसलों में इस कीटनाशक दवा का रिजल्ट लगभग 18 से 20 दिनों तक रहता है। इस कीटनाशक दवा को आप अन्य कीटनाशक दवाओं और फफूंदीनाशक दवाओं के साथ कॉम्बिनेशन बना करके भी स्प्रे में ले सकते हैं। अडामा इंडिया का ये इंपीरियल के नाम से आता है। इंडो स्विस केमिकल्स लिमिटेड का ये स्पार्क के नाम से आता है। वहीं धानुका एग्रीटेक लिमिटेड का ये मार्कर के नाम से आता है। जो किसान भाई हमारी वीडियो पहली बार देख रहे हैं वो कृपया करके चैनल को सब्सक्राइब कर लें। वीडियो अगर अच्छा लगे तो एक लाइक ज़रूर करें। वीडियो अन्य दोस्तों के साथ भी शेयर करें ताकि दी गई जानकारी का वह भी लाभ ले सकें। Bifenthrin 10% EC का छिड़काव फसलों में लगने वाले विभिन्न प्रकार की सुंडियों पे, सफ़ेद मक्खी पे, हरा फुदका पे, अन्य मच्छरों पे प्रभावी नियंत्रण के लिए इस्तेमाल में लिया जा सकता है। ये कीटनाशक मिट्टी में अधिक दिनों तक सक्रिय रहता है, जिसके फलस्वरूप दीमक पर भी अच्छा नियंत्रण पाया जा सकता है। Bifenthrin 10% EC का प्रयोग आप रबी खरीफ की लगभग सभी फसलों में कर सकते हैं, चाहे वो तिलहनी फसलें हों चाहे वो दलहनी फसलें हों, सभी में इस दवा का प्रयोग किया जा सकता है। बारिश के दिनों में आप इस दवा का प्रयोग नहीं करेंगे, इसका रिजल्ट नहीं आता। फूल की अवस्था में भी इस दवा का छिड़काव नहीं किया जाता। खीरा, ककड़ी, भिंडी, हरा मिर्चा, शिमला मिर्चा, धान, गन्ना, आम, लौकी आदि फसलों में इस दवा का प्रयोग हम कर सकते हैं। Bifenthrin 10% EC Dhanuka Agritech limited का मार्कर के नाम से आता है। बाजार में इसके विभिन्न पैक साइज उपलब्ध हैं, जैसे 5 लीटर, 1 लीटर, 500 ML, 250 ML, 100 ML। इसका 1 लीटर का पैक लगभग 1000 रुपये का आता है। प्रयोग मात्रा की अगर हम बात करें तो इसकी डोज 400 ML प्रति एकड़ की दर से 180 लीटर पानी लगा करके प्रयोग में ली जा सकती है। प्रति लीटर पानी की अगर हम बात करें तो 1.5 से 2 ML मात्रा ही इस्तेमाल में ली जाती है। प्रति 15-16 लीटर वाले स्प्रे पंप में इस दवा की अधिकतम मात्रा 35 ML तक ले सकते हैं। Bifenthrin 10% EC का डुअल मोड ऑफ एक्शन है। स्टमक और कॉन्टैक्ट एक्शन के द्वारा ये कीटों पे अच्छा नियंत्रण देती है। उदाहरण के तौर पे कपास में चितकबरी सुंडी, गुलाबी सुंडी, सफ़ेद मक्खी सभी पे पूरा कंट्रोल देखा गया है। धान में तना छेदक हो, पत्ती लपेट हो या हरा फुदका, इन सभी को ये मार गिराती है। वीडियो देखने के बाद भी आपके मन में कोई सवाल या सुझाव हो तो आप कमेंट अवश्य करें।
आशा करता हूँ आपकी फसलें रोगमुक्त रहेंगी। मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।